नमस्कार दोस्तो अगर आपको सेक्स रिलेटेट कोई प्राबलेम हो और उस प्राबलेम के लिए आप कीसी ऑञान डॉक्टर के पास से अपना ट्रीटमेंट करवा रहे हो चाहे वो डॉक्टर यूटूब का कोई famous डॉक्टर हो जिन से आप treatment ले रहे हो या कोई और platform हो जैसे कि कोई website हो या फिर कोई online application हो जहां से आप online treatment ले रहे हो दोस्तो आज से ठीक दो मेहना पहले हमारे clinic पे एक patient आये थे हमारे YouTube वीडियो को देखने के बाद जब उनको पता चला कि मैं भी West Bengal से हूँ तो उन्होंने online consultation की जगा offline consultation मुझसे लेना सही समझा और इस patient का age है 28 years और इस patient को पिछले एक साल से erectile dysfunction की problem है और इस patient का link में तनाव तो आता है मगर वो sustain नहीं हो पाता है मतलब erection संभोग के दोरान हो पाता है मगर वो रुक नहीं पाता है वो तूड जाता है अब ये patient मेरे पास आने से पहले YouTube के एक famous doctor के पास से इन्होंने online consultation जिस doctor ने इनको 4-5 तरह की medicines इनको इनका address पे भेजे थे और उस doctor का medicine को खाने का बाद से इनका problem और बढ़ गया और इस doctor का medicine से पहला ही dose से इनका link में तनाव आ गया और वो तनाव ऐसा आया कि इनका link में तनाव 4 घंटा sustain हो गया 4 घंटा इनका link में तनाव बरकरार रहा और 4 घंटा बाद जब इनका link में तनाव धिरे-धिरे कम होना start हुआ तो इनका link एकदम flaccid condition में ही एकदम पत्थर जैसा हो चुका था और उसमें काफी पेन थी बहुत ज़दा दर्थ थी और इनका link 4 घंटा जो खड़ा रहा उसके बाद से इनका link में तनाव आना है totally बंद हो तो अब क्या किया जा सकता है अब link में तनाव भी नहीं आ रहा है इनको 5-6 दिन बीत चुके थे link में totally इरेक्शन आना बंद हो चुका था और इन्होंने अपना doctor से contact करने का try भी किया मगर इनका doctor ने इनका phone भी नहीं उठाया और नहीं WhatsApp पे इनको कोई reply दिया और फिर उसक को कहा था कि आप जब आएंगे तो साथ में आप उन medicines को भी लेकर आईए मैं देखना चाहूंगा कि वह क्या medicines है तो यह doctor इनको बहुत सारी medicines भेजी थी कुछ खाने को भी थी और कुछ लगाने को भी थी और इस patient का कहना था कि सर powder वाली जो medicine है जो कि powder जैसे दिखती है जो क पुडिया बना कर patient को देते है खाने के लिए और वैसे ही sugar of milk के साथ इनको 8-10 पुडिया इनको भेजा गया था और उनमें से एक ही पुडिया को मैंने लैब में भेजा और उस लैब में मुझे जो पता चला वो सुनकर आप भी हैरान हो जाएंगे sugar of milk के साथ व्यागरा मिला हुआ था English medicine व्यागरा मिला हुआ था इस doctor ने अच्छी तरीके से व्यागरा को पीस कर उसको अच्छी तरीके से ग्रेंड करके sugar of milk के साथ मिक्स कर दिया और इस patient को भी लगा कि मैं होमेपतिक medicine खा रहा हूँ जिसमें बिलकुल भी कोई side effect नहीं ह but in short he was taking व्यागरा former जोला चाप होमेपत जो की बहुत ही सरम की बात है इस तरह का हरकत से आप होमेपतिको निचा दिखा रहे हो आप अपना strength को बाहर लाने की जगा अपना खासियत को बाहर लाने की जगा आप shortcut अपना रहे हो और इस patient का side effect को खतम करने के लिए मैंने इनको औरममेट से इनका treatment स्टार्ट किया औरममेट 0x10 से हमने इनका treatment को स्टार्ट किया और दो ही दिन में व्यागरा का इनका अंधर जो side effect हुआ था वो पूरी तरह चला गया और फिर उसके बाद मैंने इनका फिर से case ticking किया और case ticking के बाद मैंने इनको कालीब्रोम साथ में इनका जो मेन प्रॉब्लम था जिसके लिए इन्होंने उस जोला चाप डॉक्टर से treatment लिया था वो प्रॉब्लम भी इनका सौट आउट हो गया और अब इनको बढ़िया इरेक्शन भी आ रहा है और इनका इरेक्शन सेस्टेन भी हो रहा है तो दोस्तों मेरा इस व विडियो को ही पेंड करता हूँ सो थैंक्यो वेरी माच एंड हवो गुड डे